असम के सीएम himanta biswa sarma जो अपने बयानों की वजह से सुर्खियों में रहते हैं, विरोधियों को अपनी दहाड़ से चित्त कर देते हैं, लेकिन अचानक से उनके एक बयान ने सबको हिलाकर रख दिया। बयान है, मैं राजनीति छोड़ दूंगा। हिमंता के बस इसी शब्द ने चर्चाओं का बाजार गर्म कर दिया। सवाल उठने लगे कि आखिर क्यों सीएम himanta biswa sarma राजनीति छोड़ने की बात करने लगे। अचानक से ऐसा क्या हो गया कि उनको राजनीति छोड़ने की नौबत आ गई। किस बात से खफा है हिमंता? खफा भी इतना कि राजनीति छोड़ने की बात करने लगे। क्या अपनी ही पार्टी से गुस्सा है himanta biswa sarma या फिर कोई और वजह है? कुछ तो बड़ा मामला है जिसकी वजह से हिमंता ने राजनीति छोड़ने की बात कर दी। ऐसे तमाम सवाल हैं जिनकी वजह से माहौल गर्म हो गया है। क्या कुछ वजह है, आइए दिखाते हैं। दरअसल कांग्रेस की ओर से लगाए गए आरोपों पर असम के मुख्यमंत्री himanta biswa sarma और gaurav gogoi के बीच एक्स वॉर छिड़ गया है। कांग्रेस ने आरोप लगाया था कि एक मीडिया और मनोरंजन कंपनी जिसके साथ असम के मुख्यमंत्री himanta biswa sarma की पत्नी जुड़ी हुई है, को खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय से एक विशेष केंद्रीय योजना के तहत कर्ज से जुड़ी सब्सिडी के तौर पर 10 करोड़ रुपए मिले। बीजेपी नेता ने हालांकि इन आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया। लोकसभा में कांग्रेस के उपनेता और असम से ताल्लुक रखने वाले सांसद gaurav gogoi ने एक्स पर पोस्ट कर आरोप लगाया, भारत के किसानों की आय दोगुनी करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने किसान संपदा योजना की शुरुआत की, लेकिन असम के मुख्यमंत्री ने अपने प्रभाव का इस्तेमाल करके अपनी पत्नी की कंपनी को कर्ज से जुड़ी सब्सिडी के हिस्से के रूप में 10 करोड़ रुपए दिलाने में मदद की। उन्होंने सवाल किया, क्या केंद्र सरकार की योजनाएं बीजेपी को समृद्ध करने के लिए हैं? इस पर जवाब देते हुए himanta biswa sarma ने एक्स पर एक पोस्ट लिखा, अगर पत्नी की कंपनी को केंद्रीय सब्सिडी मिलने के आरोप साबित हुए तो सार्वजनिक जीवन से संन्यास ले लूंगा। मुख्यमंत्री शर्मा ने कांग्रेस के आरोपों को खारिज करते हुए कहा, उसे भारत सरकार से कोई सब्सिडी नहीं मिली है। कांग्रेस ने कुछ कागजात जारी करते हुए ये दावा किया कि साल 2021 में शर्मा के मुख्यमंत्री बनने के बाद उनकी पत्नी रिंकी भुइयां शर्मा की कंपनी ने असम के नौगांव में 50 बीघा कृषि भूमि खरीदी और इस खरीद के कुछ दिनों के बाद ही इस भूखंड को औद्योगिक भूमि में तब्दील कर दिया गया। कांग्रेस प्रवक्ता गौरव वल्लभ ने दावा किया कि कंपनी की वेबसाइट के अनुसार ये मीडिया क्षेत्र में काम करती है, लेकिन इसे किसान संपदा योजना के तहत खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय द्वारा अनुदान दिया गया। उन्होंने कहा, Pride East Entertainment Private Limited company खुद को पूर्वोत्तर की मीडिया कंपनी बताती है, लेकिन जब असम के मुख्यमंत्री अपने पद की शपथ लेते हैं उसके कुछ ही महीने बाद ये कंपनी 50 बीघा कृषि भूमि खरीदती है। महज कुछ दिनों बाद यही कृषि भूमि औद्योगिक भूमि में बदल जाती है। ये कंपनी भारत सरकार की प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के तहत आवेदन करती है कि वो खाद्य प्रसंस्करण का काम करेगी। इसके लिए उसे 10 करोड़ रुपए का अनुदान भी दे दिया गया। वल्लभ ने दावा किया कि असम के मुख्यमंत्री की पत्नी Rinki Bhuyan Sharma Pride East Entertainment Private Limited में अध्यक्ष सह प्रबंधक निदेशक यानी कि सीएमडी हैं। कांग्रेस प्रवक्ता ने सवाल करने के साथ ही कटाक्ष किया, असम के मुख्यमंत्री की पत्नी की ओर से संचालित कंपनी को किसानों के हक का 10 करोड़ रुपया अनुदान दिया जाता है। क्या किसानों का पैसा दोगुना करने का यही मॉडल है? हमारे देश का किसान खेती से औसतन रोजाना 27 रुपए कमा रहा है। वहीं दूसरी तरफ किसान संपदा योजना के तहत 10 करोड़ का अनुदान दे दिया जाता है। ऐसी सुविधा देश के बाकी लोगों को कब मिलेगी? क्यों ये ना खाऊंगा ना खाने दूंगा का मॉडल है? क्या ऐसे मुख्यमंत्री को पद पर बने रहने का नैतिक अधिकार है? इस मामले पर चर्चा के लिए कार्य स्थगन प्रस्ताव ठुकराए जाने के बाद विपक्षी दलों के विधायकों ने असम विधानसभा से वॉकआउट कर लिया। कांग्रेस ने इस मामले पर चर्चा के लिए कार्य स्थगन प्रस्ताव पेश किया था। विधानसभा अध्यक्ष विश्वजीत दैमारी ने प्रश्नकाल खत्म होने पर नोटिस खारिज कर दिया और कहा कि ये ऐसा मुद्दा नहीं है जिस पर चर्चा के लिए स्थगन प्रस्ताव का नोटिस स्वीकार किया जाए। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना एक व्यापक पैकेज है जिसका उद्देश्य खेत से लेकर खुदरा बिक्री तक कुशल आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन के साथ आधुनिकी बुनियादी ढांचा तैयार करना है। असम कांग्रेस के अध्यक्ष भूपेन कुमार बोरा का कहना है, मैंने विभिन्न मंचों पर कई बार घोषणा की है कि अगर सत्ता में आए तो कांग्रेस राजनीतिक नेताओं की ओर से गलत तरीके से अर्जित की गई सभी संपत्ति की जांच के लिए एक SIT यानी कि विशेष जांच न्यायाधिकरण का गठन करेगी। तो सभी लालची नेताओं सावधान, हम आपके पीछे आने वाले हैं। वहीं कांग्रेस महासचिव केसी वेणुगोपाल ने कहा, किसानों की आय दोगुनी करने के बजाय प्रधानमंत्री मोदी असम के मुख्यमंत्री को समृद्ध कर रहे हैं। क्या प्रधानमंत्री मोदी या खाद्य प्रसंस्करण मंत्री जवाब देंगे? इस अनुदान को किसने मंजूरी दी? अन्य किन बीजेपी नेताओं को सरकारी योजना के जरिए इस तरह का लाभ दिया जा रहा है? असम के मुख्यमंत्री ने इन्हीं आरोपों को लेकर कहा कि अगर मेरे ऊपर लगे और मेरी पत्नी के ऊपर लगे आरोप साबित होते हैं तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा। फिलहाल इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएं।
VK News, राष्ट्र के नाम।